नमस्कार, मैं रवीश कुमार। हमास का इसराइल पर हमला और इसराइल का ग़ज़ा पर हमला, इस एक साल का हासिल क्या निकला, इसे लेकर तमाम जगहों पर लेख भरे पड़े हैं। इस एक साल में आपने एक तरफ तमाम सुपर पावरी बावरी नेताओं का खोखलापन देखा, तो दूसरी तरफ एक ऐसी संस्था जो कागजी होते हुए भी जमीन पर अपनी भूमिका निभाने के लिए संघर्ष करती रही, जिसके मंच पर आने वाले प्रस्तावों ने दुनिया को भरोसा भी दिया कि कम से कम निंदा करने की नैतिक शक्ति रखने वाले कई देश हैं। इसराइल के गलत को गलत कहने वाले कई देश अभी भी हैं और इन प्रस्तावों ने हताशा भी पैदा की कि यह सब होने के बाद भी इसराइल सुप्रीम है, उस पर किसी की बात का फर्क नहीं पड़ता। एक तरफ सूट बूट वाले नेताओं का मिमियाना दिखता रहा, तो दूसरी तरफ गुतेरस जो संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं, उनका कद भी बड़ा होता चला गया। हम इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे बड़े-बड़े शहंशाहों का दम निकल गया तो सुपर पावर के ढांचे से बहुत दूर खड़े उन देशों ने इसराइल के खिलाफ मोर्चा खोल लिया जिनके राष्ट्रपतियों के नाम तक हम ठीक से नहीं जानते। इसी एक साल में दुनिया भर में ग़ज़ा में जारी नरसंहार के खिलाफ करोड़ों लोग सड़कों पर उतरे। ब्रिटेन, अमेरिका, बेल्जियम, फ्रांस जैसे अनेक देशों में फिलिस्तीन के अधिकारों को लेकर लगातार प्रदर्शन हुए। इनमें मुसलमान, ईसाई और यहूदी समाज के लोग भी शामिल हुए। कई देशों में प्रतिबंध तक लगाना पड़ा। इसके बाद भी जनता सड़कों पर आती रही और ग़ज़ा पर जारी हमले को लेकर इसराइल की निंदा करती रही। इसराइल हमास के बदले के नाम पर ग़ज़ा में बमबारी को सही ठहराता रहा, लेकिन हमास के हमले की निंदा करने वाले भी इन प्रदर्शनों में आते रहे कि इस तरह का विध्वंस, नरसंहार किसी भी देश और समाज को, मानवता को क्रूर बना देता है, चेतना शून्य, करुणा शून्य बना देता है। इसे रोका जाना चाहिए। दुनिया भर की सड़कों पर इसराइल के प्रति सहानुभूति हर दिन कम होती चली गई, जो हमास के हमले के साथ उसके पक्ष में बन रही थी। दुनिया की कई बड़ी यूनिवर्सिटी में छात्रों ने उस फिलिस्तीन का मुद्दा उठा लिया जिसके बारे में वे 7 अक्टूबर 2023 से पहले कम जानते थे, कम बातें करते थे। हमला भले एक साल से जारी है, लेकिन इतने ही समय से ये प्रदर्शन भी जारी हैं, कहीं ना कहीं होते रहते हैं। इन अनगिनत और निरंतर प्रदर्शनों ने फिलिस्तीन के मुद्दे को फिर से जीवित किया, मगर इसी दौरान 23 लाख फिलिस्तीनी विस्थापित हो गए। हजारों की संख्या में बच्चे, महिलाएं और लोग मारे जाते रहे। फिलिस्तीन ने सड़कों पर अपने लिए समर्थन तो हासिल कर लिया, लेकिन अपने लोगों की जान नहीं बचा सका। इसराइल को वो देश नहीं रोक पाए जो उसके दोस्त हैं, जो युद्ध की निंदा करते हैं, फिर हथियार और पैसा भी भेज देते हैं। एक साल गुजर गया हमास के हमले के बाद ग़ज़ा पर हुए हमले के अखबारों में विश्लेषण भरे पड़े हैं। इनमें इसराइल की जीत के दावों पर सवाल है, ग़ज़ा में मारे गए लोगों और विध्वंस का वर्णन है, लेकिन कहीं यह बात प्रमुखता से नहीं आई कि जिस ग्लोबल ऑर्डर की बात की जाती है वो मिथक साबित हुआ है। ऐसा कोई ग्लोबल ऑर्डर नहीं है। इस एक साल के दौरान दुनिया ने कई बार देखा कि संयुक्त राष्ट्र नाम की संस्था का असर खत्म हो गया है, लेकिन उसी के बीच दुनिया ने यह भी देखा कि कैसे इस संस्था ने अपना वजूद बचाए रखा और अपनी प्रासंगिकता भी छोटी-छोटी कामयाबियां हासिल करती रही। यहां आने वाले प्रस्तावों के कारण अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के प्रावधानों और प्रस्तावों की चर्चा दूर-दूर तक पहुंची है। यह भी सही है कि इससे इसराइल पर असर नहीं पड़ा और वह बमबारी करता रहा। ग़ज़ा पर इसराइल की लगातार बमबारी के बीच संयुक्त राष्ट्र ने लगातार कोशिश की कि इसराइल के खिलाफ प्रस्ताव पास हो, चेतावनी का असर हो, प्रतिबंध लगे। यूएन की चेतावनियों से इसराइल बौखलाता रहा, मगर उसके प्रावधानों के डर से आजाद भी रहा।
It's a map of a curse.
इसराइल इस संयुक्त राष्ट्र को टारगेट करने लगा, लेकिन उसके बाद भी नेतन्याहू को जब अपने हाथ में दो नक्शे लेकर दुनिया से बात करने की जरूरत पड़ी तो यूएन की आम सभा में ही आना पड़ा।
It's a map of an arc of terror that Iran has created and imposed from the Indian Ocean to the Mediterranean.
यूएन का प्रभाव इतना तो बचा ही रह गया कि यहां भाषण देने वाले नेता अपने देश में खूब प्रचार करवाते हैं कि वहां जाकर भाषण दिया है, लेकिन दुनिया को यह भी देखने का मौका मिलता है कि भाषण देने वाले नेता का प्रभाव उसके भाषण के बाहर नहीं है। यूक्रेन में युद्ध नहीं रुका, ग़ज़ा की तबाही नहीं रुकी।
इसका रोल है, ये संयुक्त राष्ट्र को आगे होना चाहिए इस पे। अब आप देखिए 2023 के बाद इसराइल ने जब वहाँ attack हुआ, टेरर attack हुआ, तो उसके बदले में जिस तरह के इसराइल ने ऑपरेशंस लॉन्च किए हैं, ग़ज़ा पे लगातार बमबारी हो रही है, पूरा ग़ज़ा ध्वस्त हो गया है और वहाँ पर भी यूएन का बिल्कुल कोई रोल नहीं दिख रहा है। आप देखेंगे कि यूएन बेबस है, कमज़ोर लग रहा है और बिल्कुल एक तरह से मायूस है कि वो कुछ कर भी नहीं पाएंगे क्योंकि इसराइल को कोई नहीं रोक सकता, शायद उसके अपने कारण है। एक तो संयुक्त राष्ट्र इसराइल को रोक नहीं पाया है और अब ये जो युद्ध है एक साल से वो बढ़ रहा है। अब लेबनान पे भी हमला बोला है इसराइल ने, सीरिया पे, यमन पे और iran के साथ अब जंग छिड़ रही है। इन सब में भी संयुक्त राष्ट्र का शांति की तरफ कोई भी पहल अभी तक नहीं आई है। दूसरा है कि इस सब में संयुक्त राष्ट्र किसी भी सिविलियंस को प्रोटेक्ट नहीं कर पाई है, इतने लोगों को बचा नहीं पाई है। हालांकि जब 1945 में यूएन बना था तो इसी वजह से था कि कभी भी नहीं, नेवर अगेन कि एक कम्युनिटी को इस तरह से टारगेट करके मारा जाएगा, हम इनको इनको रोकेंगे, हम लोगों को बचाएंगे।
लेकिन ये भी संयुक्त राष्ट्र नहीं कर पा रहा है। चालीस हज़ार लोग मर चुके हैं, उससे ज़्यादा ग़ज़ा में, और उस उनमें पंद्रह हज़ार तो बच्चे हैं, नाबालिग हैं। उसके अलावा हज़ारों की तादाद में औरतें भी मरी हैं वहाँ पे, और कोई किसी भी सिविलियन को वो बचा नहीं पाए हैं। तीसरा मैं कहूँगी कि यूएन इनको छोड़ो, अपने आप को भी नहीं बचा पाई है। 135 यूएन वर्कर्स पर्सनल यूएन अधिकारी ऐसे हैं जो मर चुके हैं ग़ज़ा में, एक रिकॉर्ड की तरह से है। आ, उसके अलावा हज़ारों की तादाद में उनकी इंजरीज हुई हैं, उनको रोका गया है, खाना परोसने में, किसी तरह के एड वर्क में उनको रोका गया है इसराइल से। इसराइल ने यूएन के जितनी भी विनतियाँ हैं, जितनी भी रेजोल्यूशंस हैं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से जो भी आया है, सबको नकार दिया है, और फिर भी यूएन कुछ नहीं कर पा रही है। फाइनली मैं कहूँगी, हाल ही में आपने देखा होगा कि यूएन सेक्रेटरी जनरल जो सबसे उच्च अधिकारी हैं यूनाइटेड नेशंस के, उन पे भी इसराइल ने अब पाबंदी लगा दी है, उनके वीज़ाज बैन कर दिए हैं कि वो अब हमारे देश में आ नहीं सकते हैं। लेकिन ये यूएन चार्टर के खिलाफ है और फिर भी कोई भी यूएन का सदस्य नहीं है, कोई शक्तिशाली देश जैसे अमेरिका नहीं कह पा रहा है इसराइल को कि आप अपना रवैया बदलो। तो मैं कहती हूँ कि यूएन का जो रोल है आज के आज के दिन में काफ़ी कमज़ोर लग रहा है, एक बेबसी सी है, एक मायूसी सी है।
संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में कुर्सी सबको चाहिए, लेकिन संयुक्त राष्ट्र के महासचिव पर इसराइल ने जब प्रतिबंध लगाया तो सबने संयुक्त राष्ट्र को अकेला छोड़ दिया। एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था के बेअसर होने के इस दौर में इसके प्रमुख महासचिव एंटोनियो गुटेरेस अपनी भूमिका के लिए जगह बनाते दिखे। कभी इसराइल के निशाने पर आ गए तो कभी छोटी-छोटी कामयाबी हासिल करने के बाद भी अपनी संस्था का व्यापक असर साबित नहीं कर पाए, खुद भी लाचार नजर आए। जिस दौर में ग्लोबल लीडर सूट बूट में शक्तिहीन नजर आ रहे थे, उसी दौर में यह शख्स तमाम मजबूरियों और सीमाओं को धकेलता हुआ वो बातें कह रहा था जो कहनी चाहिए थी। पिछले साल 7 अक्टूबर को हमास के हमले के बाद गुटेरेस ने कह दिया कि 7 अक्टूबर का हमला शून्य में नहीं हुआ और इसके पीछे वर्षों के दमन का इतिहास है। तो इसराइल ने यूएन के वरिष्ठ अधिकारी मार्टिन ग्रिफिथ्स पर प्रतिबंध लगा दिया। इसके बाद भी गुटेरेस नहीं रुके। 15 नवंबर 2023 को मानवता के आधार पर युद्ध विराम और मदद पहुंचाने के लिए गलियारा बनाने का प्रस्ताव पास करा लिया। उसके बाद दिसंबर 2023 में ग़ज़ा में सहायता बढ़ाने, दवाओं, खाद्य सामग्री और साफ पानी की आपूर्ति के लिए भी प्रस्ताव पास करा लिया। साथ ही ग़ज़ा के सभी बॉर्डर खोलकर तुरंत अधिकाधिक सहायता पहुंचाने की बात की। संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने 5 अप्रैल 2024 को कहा था, 7 अक्टूबर 2023 के दिन हमास ने जो भयावह आतंकी कृत्य अंजाम दिया है उसे किसी भी तरह उचित नहीं ठहराया जा सकता। पर जैसा सामूहिक दंड फिलिस्तीन के लोगों को झेलना पड़ रहा है उसे भी किसी तरह से उचित ठहराना संभव नहीं।
जिस संस्था को दुनिया के बड़े बड़े देशों ने बेअसर करने में कोई कमी नहीं छोड़ी, गुटेरेस ने उसे प्रभावशाली बनाने का कोई मौका नहीं गंवाया। अमेरिका इसराइल के आगे बेबस नजर आया, मगर गुटेरेस इसराइल या अमेरिका के पिछलग्गू नहीं बन सके। समंदर में डूबते बेड़े को बचाने की कोशिश में लगे कैप्टन की तरह गुटेरेस इसराइल की निंदा करते रहे, अंकुश लगाने की कोशिश करते रहे। 27 सितंबर 2024 को संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने ग़ज़ा पर अपने बयान में कहा कि ग़ज़ा की तबाही और वहां हो रही हत्याओं की जो गति और जो पैमाना है, वैसा कुछ मैंने अपने महासचिव रहते हुए पहले नहीं देखा। फिलिस्तीनी लोगों को यह जो सामूहिक दंड दिया जा रहा है, इसे किसी भी तरह से उचित नहीं ठहराया जा सकता। पिछले साल भर में ग़ज़ा की जैसे सारी आबादी को विस्थापित बना दिया गया है। कई तो ऐसे हैं जो बार बार विस्थापित हुए हैं और उनके पास जाने के लिए कोई सुरक्षित जगह नहीं बची है। इन शरणार्थियों में आधे बच्चे हैं, ये भयावह परिस्थितियों में जी रहे हैं। इनके पास खाना, पानी, साफ सफाई, रहने की जगह और स्वास्थ्य से जुड़ी सुविधाओं की सख्त तंगी है। ये लगातार मृत्यु के भय से जूझ रहे हैं। इस भयानक विध्वंस के सामने अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार कानून जैसे हवा में उड़ा दिए गए हों। इस बात को साफ कर देना जरूरी है कि एक पक्ष का नियमों को तोड़ना कभी भी दूसरे पक्ष के नियम तोड़ने को उचित नहीं ठहरा सकता। यही कारण था कि इसराइल ने खुलकर गुटेरेस पर निशाना साधा, लेकिन गुटेरेस रुके नहीं। भले ही गुटेरेस अपना प्रभाव साबित नहीं कर पाए, लेकिन एक समय में जब सुपर पावरी बावरी शक्तियों के राष्ट्र प्रमुख इसराइल के आगे चुप नजर आए, गुटेरेस ने नैतिक शक्ति का प्रदर्शन किया, बोलते रहे। यही कारण है कि इसराइल उन पर लगातार निशाना साधता रहा। 2 अक्टूबर को इसराइल ने संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख एंटोनियो गुटेरेस को पर्सोना नॉन ग्रेटा घोषित कर दिया और उनके इसराइल में प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया, क्योंकि उन्होंने iran के मिसाइली हमले की स्पष्ट निंदा नहीं की। ऐसा करना अप्रत्याशित था। उन्नीस सौ उनचास में जिस यूएन ने इसराइल को अपनी आम सभा में शामिल किया, इसराइल ने उसके महासचिव को ही अपने देश में आने पर रोक लगा दी। संयुक्त राष्ट्र राहत व पुनर्वास संगठन यूएनआरडब्ल्यूए पर कई तरह के प्रतिबंध लगा दिए हैं। दुनिया कुछ नहीं कर सकी, मौन रही। इसराइल का कहना है संयुक्त राष्ट्र अरब और अन्य इस्लामी देशों की एक संस्था है जो इसराइल के खिलाफ है। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव पर ही प्रतिबंध लग जाए। ग्लोबल ऑर्डर बनाने वालों ने इसकी कोई चिंता नहीं की। इसराइल के लिए सबने अंतर्राष्ट्रीय नियमों और इस संस्था को दांव पर लगा दिया। इन सब के बीच इस एक साल में संयुक्त राष्ट्र में इसराइल के खिलाफ कितने ही प्रस्ताव आए, ज्यादातर गिर ही गए, कुछ पास भी हुए, मगर ग़ज़ा की तबाही नहीं रुकी। इसी 12 सितंबर को संयुक्त राष्ट्र की आम सभा ने एक ऐतिहासिक प्रस्ताव पास किया।
124 देशों ने इस प्रस्ताव के पक्ष में वोट किया कि इसराइल एक साल के भीतर फिलिस्तीन में अपनी गैर कानूनी मौजूदगी खत्म करे। यह प्रस्ताव permanent observer of the state of Palestine ने पेश किया। कुछ प्रस्तावों पर नजर डाल लेना चाहिए जो इस एक साल में आए हैं। इन नाकाम प्रस्तावों की सूची भी बननी चाहिए। संयुक्त राष्ट्र की आम सभा ने 27 अक्टूबर 2023 को पहला युद्ध विराम प्रस्ताव पास किया। इसके डेढ़ महीने बाद यूएनजीए ने 12 दिसंबर 2023 को बिना शर्त के तात्कालिक युद्ध विराम के लिए एक और प्रस्ताव पास किया। रमजान के महीने में युद्ध विराम लाने का प्रस्ताव आया। अमेरिका ने खिलाफ में वोट किया, प्रस्ताव गिर गया। 10 जून को अमेरिका ही प्रस्ताव लाता है कि हमास बंधकों को छोड़े और तीन चरणों में युद्ध विराम लागू हो। अमेरिका के इस प्रस्ताव में इसराइल और फिलिस्तीन दो राष्ट्र के सिद्धांत को मंजूरी दी गई। गजा के पुनर्निर्माण की बात कही गई। हमास ने स्वागत किया, इसराइल ने अनदेखा कर दिया। पिछले ही 18 सितंबर को एक और प्रस्ताव पास हुआ है जिसमें कहा गया है कि इसराइल फिलिस्तीन पर अनधिकारिक कब्जा छोड़े। इस प्रस्ताव में फिलिस्तीन में इसराइल की मौजूदगी को गैर कानूनी बताया गया है। संयुक्त राष्ट्र के इन प्रस्तावों को कैसे देखा जाए? क्या एक बेकार हो चुकी संस्था की तरफ से खानापूर्ति के रूप में या बेकार होने के बाद भी सही बात कहने की नैतिक शक्ति रखने वाली संस्था के प्रयास के रूप में? इसके प्रस्तावों और प्रयासों और बयानों से इसराइल बौखला क्यों जाता है? क्यों बार-बार इसराइल संयुक्त राष्ट्र को यहूदी विरोधी दलदल बताने लग जाता है? पूरे साल भर संयुक्त राष्ट्र संघर्ष करता रहा, लेकिन इसराइल के नरसंहार को उजागर करने में कभी पीछे नहीं हटा। संयुक्त राष्ट्र की ही संस्थाएं थी जो गजा में राहत सामग्रियां ले जा रही थी। विश्व स्वास्थ्य संगठन के वॉलंटियर युद्ध के हालात में काम करते रहे, तब भी जब इसराइल अस्पतालों को निशाना बना रहा था। गजा में काम करते हुए संयुक्त राष्ट्र राहत एवं पुनर्वास की एजेंसी यूएनआरडब्ल्यूए के 207 सदस्य मारे गए हैं, 885 हेल्थ वर्कर्स मारे गए हैं, 175 पत्रकार मारे गए हैं जो फिलिस्तीन के हैं, वहां रहकर रिपोर्टिंग कर रहे थे। हाल ही में हसन हमाद नाम के एक युवा कैमरा पर्सन की हमले में मौत हो गई। 23 सितंबर को WHO और संयुक्त राष्ट्र की अन्य कई प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं ने एक साझा बयान जारी किया कि युद्ध शुरू होने से अब तक अस्पतालों पर 500 से अधिक हमले हो चुके हैं। जान पर खेलकर डॉक्टर और स्वास्थ्यकर्मी यह काम कर रहे हैं। बयान में कहा गया कि निरंतर हिंसा के बीच हम अपना काम नहीं कर सकते। गजा में 20 लाख से अधिक लोग विस्थापित हुए हैं और बिना संरक्षण, भोजन, पानी, स्वच्छता, आश्रय, स्वास्थ्य, शिक्षा, बिजली और ईंधन के जी रहे हैं। महिलाओं और लड़कियों की गरिमा, सुरक्षा, स्वास्थ्य के साथ गंभीर समझौता हुआ है। गजा के साढ़े पांच लाख बच्चों को पोलियो के टीके जैसी अहम दवाएं सुरक्षित रूप से पहुंचाने की सख्त जरूरत है। हम पूरी दुनिया के नेताओं से अपील करते हैं कि जल्द से जल्द कूटनीतिक दबाव आदि द्वारा इस अमानवीय त्रासदी का समाधान निकाला जाए और बेलगाम हमलों को रोका जाए। जब बड़े-बड़े देशों की हथियार बनाने वाली कंपनियां हजारों करोड़ का मुनाफा कमाने में लगी थीं और ये देश इधर-उधर की बातें करते रहे। कुछ देश इस धरती पर इसराइल पर प्रतिबंध लगाने की बात करते रहे, संयुक्त राष्ट्र में उसके खिलाफ वोट करते रहे। ब्राजील की बात करते हैं, संयुक्त राष्ट्र में ग़ज़ा में युद्ध विराम को लेकर जब भी प्रस्ताव आया, ब्राजील ने युद्ध विराम के पक्ष में वोट किया, यानी इसराइल के खिलाफ वोट डाला। ब्राजील के राष्ट्रपति लुई इनाशियो लुला दी सिल्वा के बारे में गोबर पट्टी में कितने लोग जानते होंगे, लेकिन ब्राजील के राष्ट्रपति ने बिना लाग लपेट के ग़ज़ा में इसराइल के हमले की तुलना होलोकॉस्ट से कर दी। इसराइल ने पलट कर कह दिया उनका यह बयान यहूदी विरोधी है, एंटी सेमेटिक है। ब्राजील अपने बयान से फिर भी पीछे नहीं हटा और इसराइल से अपने राजदूत को वापस बुला लिया। इसराइल ने ब्राजील के राष्ट्रपति को पर्सोना नॉन ग्रेटा घोषित कर दिया और ब्राजील से अपने राजदूत को वापस बुला लिया। ब्राजील यहीं तक नहीं रुका, बल्कि चिले के साथ इसराइल के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय अदालत चला गया और मांग की कि ग़ज़ा के अवैध कब्जे पर सुनवाई हो। पिछले साल अक्टूबर में ब्राजील ने सुरक्षा समिति के सामने प्रस्ताव रखा कि मानवीय आधार पर युद्ध को रोका जाए ताकि ग़ज़ा के लोगों तक संयुक्त राष्ट्र की मदद पहुंचे। इस प्रस्ताव को अमेरिका ने वीटो कर दिया, इसलिए गिर गया। दक्षिण अफ्रीका ने अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट में इसराइल के खिलाफ युद्ध के अपराध करने के आरोप में मुकदमा दायर किया, जिसके बाद कोर्ट ने इसराइल को आदेश दिया कि वह यह सुनिश्चित करे ऐसे कोई कृत्य ना हो जो अंतर्राष्ट्रीय जेनोसाइड कन्वेंशन के तहत आते हैं और जल्द से जल्द ग़ज़ा के लोगों तक मेडिकल और मानवीय सहायता पहुंचे।
I shall demonstrate that it is also consistent with the explicit, stated and continuing genocidal intent.
आपने कितनी बार सुना होगा भारत शांति का समर्थक है, है भी, लेकिन युद्ध के खिलाफ क्या भारत ने ब्राजील की तरह कदम उठाया? आयरलैंड के राष्ट्रपति माइकल डी हिगिंस का नाम सुना है? मैंने भी नहीं सुना था। अभी लेबनान पर इसराइल हमला कर रहा है। इसराइल ने आयरलैंड की शांति सेना से कहा लेबनान से चली जाए, लेकिन आयरलैंड ने इसराइल को ही डपट दिया कि नहीं जाएंगे। लेबनान में आयरलैंड की तीन सौ सैंतालीस टुकड़ियां मौजूद हैं। आयरलैंड के राष्ट्रपति ने बयान तब दिया जब उनके प्रधानमंत्री अमेरिका में बाइडन से मुलाकात करने जा रहे थे। माइकल डी हिगिंस और उनके कुत्ते के खूब किस्से आयरलैंड में चलते हैं। दुनिया में भांति-भांति के नेता होते हैं, केवल वही नहीं होते जो आपके टीवी चैनलों पर दिन रात दिखाए जाते हैं। हिगिंस का कुत्ता उनके पैरों में लोट रहा होता है जब वे राष्ट्र को संबोधित कर रहे होते हैं। ग़ज़ा को लेकर दुनिया के कई ताकतवर देश इसराइल के आगे नतमस्तक नजर आए। शांति हो इस टाइप का बयान देकर चुपचाप निकल लिए। उनकी यह चतुराई दुनिया में दर्ज होगी, लेकिन कई देश हैं जिन्होंने केवल बयान नहीं दिया बल्कि एक्शन भी लिया। स्पेन ने इसराइल को हथियारों के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया। कोलंबिया, बोलिविया जैसे देशों ने स्पष्ट रूप से कहा कि इसराइल युद्ध अपराध कर रहा है। Brunei, Iran, Iraq, Kuwait, Lebanon, Libya, Maldives और पाकिस्तान ने अपने देश में इसराइलियों के प्रवेश पर रोक लगा दी। मई में तुर्की ने इसराइल के साथ व्यापार पर प्रतिबंध लगा दिया। स्वीडन के शहर गोटनबर्ग ने भी इसराइल से आने वाले सभी सामान पर प्रतिबंध लगा दिया। फरवरी में अल्जीरिया ने युद्ध विराम को लेकर सुरक्षा सभा के समक्ष प्रस्ताव पेश कर दिया, अमेरिका ने वीटो कर दिया। यह तीसरी बार था जब अमेरिका ने इसराइल के खिलाफ युद्ध विराम के प्रस्ताव को वीटो किया, जिसके कारण प्रस्ताव पास नहीं हो सका।
युद्ध के दौरान मई 2024 में भारत ने संयुक्त राष्ट्र में फिलिस्तीन की सदस्यता के पक्ष में वोट दिया है। उससे पहले दिसंबर 2023 में भारत ने युद्ध विराम की मांग करते हुए एक प्रस्ताव के पक्ष में वोट किया था, जिसे इजिप्ट ने पेश किया था। तो इस एक साल में जब इसराइल की ताकत के आगे दुनिया की सुपर पावरी बावरी शक्तियां खामोश थीं, दुनिया के कई देश युद्ध विराम को लेकर प्रस्ताव लाते रहे। भले ही उनके प्रस्ताव गिर गए, लेकिन पूरे साल इसराइल दुनिया के निगाह में रहा और लोगों को पता चला कि ग़ज़ा में किस तरह का नरसंहार हो रहा है। इन देशों को आमतौर पर छोटे देश लिखा जाता है, गरीब देश लिखा जाता है। इनके नेताओं को कोई गंभीरता से नहीं लेता, नाम भी नहीं जानता। इनके देशों में जब तब तख्ता पलट हो जाता है और कोई हमला बोल देता है या इनकी बाहें मरोड़ देता है। उधर अमेरिका के ताकतवर नेता इसराइल के साथ ही खड़े रहे। बेशक उन्होंने ग़ज़ा की बात की, फिलिस्तीन के अधिकारों की बात की, मगर हथियारों की सप्लाई भी की और अरबों डॉलर भी दिए इसराइल को। जो बाइडन, डोनाल्ड ट्रंप से लेकर कमला हैरिस में किसी में भी इसराइल को लेकर बुनियादी अंतर आपको नहीं दिखेगा। अमेरिका ने संयुक्त राष्ट्र में तीन तीन बार युद्ध विराम के प्रस्ताव को वीटो किया है, यानी युद्ध विराम का विरोध किया है। मार्च के महीने में संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा सभा में अमेरिका ने युद्ध विराम की मांग के एक प्रस्ताव पर वीटो नहीं किया, वोट देने से मना कर दिया, जिसके बाद प्रस्ताव पास हुआ। इस बात से नाराज नेतन्याहू ने अपने दो शीर्ष अधिकारियों का अमेरिकी दौरा रद्द कर दिया। इसराइल की ओर से आधिकारिक बयान आया कि हम युद्ध विराम नहीं करेंगे। तो इस तरह से जी ट्वेंटी से लेकर जी सेवन, यूएन से लेकर ईयू तक की बैठकों में शहंशाह की तरह दिखने वाले इन नेताओं का कोई असर नहीं दिखा, बल्कि तमाम विश्लेषणों में यही आया है कि युद्ध को जारी रखने और कहीं और युद्ध भड़काने में इन्हीं सुपर पावरी बावरी शक्तियों की रजामंदी या चुप्पी शामिल होती है। दो साल से यूक्रेन में युद्ध चल रहा है, वह भी इनसे नहीं रुका है। इसराइल के साथ खड़े रहने वाले इन नेताओं का गिरोह दुनिया को युद्ध से सुरक्षित नहीं कर पाया। दुनिया में पावर और उसके ऊपर सुपर पावर की अवधारणा इसराइल के सामने ध्वस्त हो गई है। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो ने इसराइल को हथियारों की सप्लाई बंद करने की मांग की है। मैक्रो ने यह बात लेबनान के लिए कही कि अब लेबनान को भी ग़ज़ा बनने नहीं दिया जा सकता। इस पर इसराइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने कह दिया, तुम्हारे बिना भी इसराइल लड़ लेगा। मैक्रो ने राजनीतिक समाधान की बात कर दी, लेकिन राजनीतिक समाधान तो यही हो सकता है कि फिलिस्तीन को अलग देश की मान्यता दी जाए, वहां के लोगों की रक्षा की जाए, जो तबाही हो रही है उसे रोका जाए। नेतन्याहू ने कहा है, मैक्रो iran के साथ खड़े नजर आते हैं। इसराइल के दोस्तों से अपेक्षा की जाती है कि वो इसराइल के पीछे खड़े रहें, ना कि उस पर प्रतिबंध लगाएं। इससे iran जैसे शैतानों के पाप की धुरी को और बल मिलता है। बीबीसी ने लिखा है, नेतन्याहू ने मैक्रो से फोन पर बात कर इस पर ऐतराज जताया तो मैक्रो ने फिर फ्रांस की इसराइल के प्रति अडिग प्रतिबद्धता जाहिर कर दी। इसराइल किसी के pager में घुसकर धमाका कर सकता है, लेकिन अभी तक वह पूरी तरह से दुनिया में सोचने समझने की शक्ति खत्म नहीं कर पाया।
इस एक साल में दुनिया इस बात का संतोष कर सकती है कि वह नाकाम रही, लेकिन इसराइल के नरसंहार को कभी पीछे नहीं जाने दिया, हर वक्त दुनिया के सामने रखा। दुनिया में मानवता बची है, लोगों में नैतिक शक्तियां बची हैं। इसराइल एक साल में लोगों की इस नैतिक शक्ति को मिटा नहीं पाया। उसकी हर तबाही को रिकॉर्ड किया गया है। इसराइल को लगा था हमास के हमले के बाद सहानुभूति मिलेगी, लेकिन ग़ज़ा में उसने ऐसी तबाही मचाई कि देखने समझने की तमाम कल्पनाएं सुन्न हो गईं। अब तो इसराइल हमास के हमले के प्रतिशोध से भी आगे निकल गया है। ग़ज़ा को मिटा देने की सनक और शक्ति के बाद भी इसराइल अभी तक वो अपने सौ बंधक नागरिकों को आज़ाद नहीं करा सका है, ना उसकी जीत हुई है। लेकिन इस जंग में जीत होगी भी नहीं। इस स्तर की तबाही के साथ आने वाली जीत का किसी किताब में जश्न नहीं मनाया जाता है। ज्यादा से ज्यादा इसराइल अपने स्कूलों की किताबों में मना लेगा। नमस्कार, मैं रवीश कुमार।